देखे आज जो section हम start करने जा रहे हैं आज हम आपके साथ एक बहुत जादा important section start करने जा रहे हैं इसका नाम है section 44A ये section बहुत जादा important है क्यों क्योंकि जब भी आप किसी की ITR या किसी की भी return file करने जाएंगे तो सबसे पहले आपको अपने mind में section 44 की कुछ बाते दिहान लखने हों ये फाइदा government ने SSE को भी दिया है और साथ साथ खुद को भी benefit दिया है तो चलिए आईए अपने section के बारे में हम discuss करते हैं section 44 इस section की जब भी बात आएगी तो आप कहीं भी हो चाहिए आप एक accountant हो चाहिए आप CA हो या कोई भी professionals में आप रहते हो तो आपको ये section परिशान करेंगे तो section हम स्टार्ट कर रहे है section 44 AA section 44 AB section 44 AD most important है section 44 ADA और section 44 AE मैंने top पर ही लिखा है most important section अगर हम मैं section की definition बताऊं तो section 44 AA बात करता है compulsory maintenance of books of account कि किस किस लोगों को book of account maintain करना ज़रूरी है दूसरा बात करता है section 44 AB जिसे बोलते है tax audit जब भी तुम्हारे मन में tax audit का मीनिया समझ जाना बड़ी मचली की बात की जारी है जिसका turnover एक limit से उपर होगा तो वो tax audit के अंदर आ जाएगा जब बात हो section 44 AD की section 44 ADA की या section बात हो 44 AE की जब आप इसकी बात करें तो आप उसे बोलेंगे deem income या presentive income इस section के अंदर हम और भी चीज़े आपके साथ cover करेंगे लेकिए लेकिए और आपके साथ आपके साथ कवर करेंगे लेकिन हम इसके साथ साथ आज अपना section start करते है section 44 double तो या बात आपको समझ आ गए होगी कि आज जो में class में पढ़ना है वो दो बाते पढ़ने हैं सबसे पहले section 44 A compulsory maintenance of book of accounts कि किस-किस को book maintain करने है section 44 A B जिसे tax audit की बात करते हैं और section 44 A D section 44 A D A और section 44 A जो बात करता है deem income या फिल presentive income की बात करता है आज हम दो section आपके साथ discuss करें उसका नाम है section 44 double मैं आपको पहले ही बता दूँ यह chapter आपको थोड़ा बहुत confuse करेगा अगर आप धियान से इस lecture को करेंगे तो में भी आपकी जो problem में solve हो जाए otherwise आप जितनी आगे बढ़ेंगे उतनी conclusion आपको बढ़ते जाए कि section में क्यों कि यह 3-4 section से मिलकर बनावा section है सबसे पहले बात करते है section 44 A की compulsory maintenance of book of account सबसे पहली बात है कि पूछ रहा है कि book किस-किस को maintain करनी चाहिए और मैं आपको बता तो book maintain करना एक बहुत अच्छी आदा थे जिससे आपको आपके income का पता होगा आपको raptors का पता होगा लेकिन कुछ ऐसे circumstances होते हैं कि जहां लोग books account maintain करना में थोड़ी सी difficulty आती है तो government ने उन लोगों को रियायद दी और कहा कि आप अगर book of account maintain नहीं करोगे अगर condition आप पूरी कर दोगे तो लेकिन याँ top पर ही लिखाए compulsory maintenance of books of account कि इन इन लोगों को books account maintain करना जरू है सबसे पहले legal कोई ऐसा account कर तो legal से belong कर तो जैसा advocate उसको book maintain करनी थी medical, engineering, architecture profession, accountancy, technical consultancy, interior decoration और other notify person ये ऐसे government ने कुछ लोगों को notify गिया है कि जिन को अपनी books accounts maintain करना compulsory है ठीके कौन-कौन लोग है वो पहला legal, दूसरा medical, तीसरा engineering, चौत था architect, profession, पाच वाँ, accountancy, शिक्स आपका technical consultancy और शिक्स, सेवन आपका interior, decoration, decoration और other notify person जिसको future में government चाहे तो notify कर सकते है, तो ये लोगों अपनी book account करना mandatory है जिसमें आपका लिखा है document as per rule 6f as may be enable the error to compute his total income कह रहा है कि इस document के बिहाब से जो 6af के अंदर बताए गए उससे आपका assessing officer होगा वो आपके income को compute कर सकता है अगर ये लोग book of account maintain करेंगे तो rule 6f prescribed books accounts के अंदर बताएगा कि आपको cash book बनानी है general book बनानी है laser बनाना है जिसमें आपकी carbon copy of bills not required if less than Rs.25 अपका bill है तो आपको maintain नहीं करना ठीक है और original में कहता है specifically for the medical practitioner जो medical line से belong करते है उनको daily base पर एक register बनाने हो daily case register हो कि कौन से case आ रहे है कौन से जा रही है inventory of drugs तो तो किसकी inventory maintain करेगा कितना drugs आ रहा हो कितना drugs चाहले तो government ने का आप कंपल सरी में आते हैं तो आपको कंपल सरी मैंने आपको दुबारा repeat करता है उनने साथ लोग बताएं जिसमें आपका legal है medical है engineer है architecture है टेकनिकल कंसर्टेंसी इंटेर टेकरवर्टर है और other notify परसर इन लोगों को cash book, journal, ledger और carbon copy लगानी अगर bill की value 25 रुपे से नीचे तो उसकी need नहीं लेकिन अगर आप medical line से belong करते हैं तो आपको cash register और साथ साथ आपको inventory of truck की maintain करनी है कि कितनी inventory आ रही हो कितनी inventory जा रही है इसके बाद important notes there above book of accounts are required to be maintained if अब कब maintain करनी है यह तो पढ़ लिए इन लोगों maintain करनी है लेकिन अब लिखाए is his gross received in all the three preceding financial year exceed 1,50,000 अगर आपकी last 3 सालों में पहले साल 1,500,000 से उपर दूसरे साल 1,500,000 से उपर होती है तो उस case में आपको यह book of account maintain करना कमपल सरी है अगर मेरे पहले साल में एक लाग दस हजार दूसरे साल में डहे लाग पर सी से लाग में साड़े चार लाग होगी तब भी मुझे book of account maintain करनी की जरवरत नहीं है इसकी बात कि हर तीनो साल में आपकी जो total income होगी या gross received होगी वो एक लाग पचास जार उपर से जादा की होनी चाहिए बात समझ आगी मैं average की बात नहीं कर रहा मैं total की बात नहीं कर रहा मैं separately year की बात कर रहा इव दा new profession अगर आप क्या करते है एक नया profession is set up in previous year then it is likely to be exceed of one life 50 thousand in that year कहता है कि अगर आपका business नया है नया होने के सार सरा अगर आपको लगता है कि आपकी gross basis वालने 50,000 से अबब होगी तो उस case में आपको सार से books of account maintain करना के start कर देना है मान लो मैं 1 апरे 2019 को मैं आता हूं और पूरे साल काम करता हूं 31st तुन 2020 और 31st तीज़ीन को सोच तो हो मुझे समय decision लेना है कि आपको books of account maintain करनी है या नहीं अगर तुम उसके बार 31 तारिफ को आकर करते हो तो आप यह माल लेना आपने लोग का violation किया हो तो आपके उपर penalty और जो भी other provision ने हो सारजबंस हो नहीं के लिए मैंने यहां बताया तीनो साल में 17, 18, 18, 19 और 19, 20 तो मेरा टन होगा कितने सोपर होता है ग्रोस रसी डेल लाग रुपे से एवरी यर होती है तो मुझे books of account maintain करना कंपल सरी otherwise मुझे कंपल सरी नहीं अगर मेरा बिसना स्टार्ट 16, 20, 20 को हो तो मुझे यह देखना है कि उस साल मेरी इंकम उतनी हो पाएगा नहीं यह तो बाद हो गई जो हमने यहां पस सीखिए जो गोर्मेंट ने नोटिफाई करें लेकिन गोर्मेंट ने इसके अंदर दो पार्टों में बाटता था इसको तो हमने जो हमने फिर आव मे पार्न है से अगर इसके जो अगर अगैं if you fall any year आपने पहले साल 2 लाग करी तीसरे साल धाई लाग करी और तीसरे साल आगे मतलब पहले डाई दो पर धाई तीसरे डेड़ पर आगे तीसरे से कम पर आगे तो आप अलाओ नहीं हो कि आपको books of account maintain करना है आपके 3 जबके लगातार या जो last 3 year है उन सबी का टोटल टोटल नहीं every year का जो gross receive तो वो one next 50,000 से अबब होनी चाहिए गोर्मेंट ने कहा कि books of account अब अधर की बात है महाँ तो गोर्मेंट नोटिफाई कर रखे थे इन इन लोग के लिकिन गोर्मेंट ने बोला अब उन लोगों की बात करें जो उसे अधर पर बत्लोटा गोर्मेंट ने बोलाएं कि अब अधर लोगों के लिए गोर्मेंट ने बात पर वहन तो प्रफेशनल की बात कर ली है अधर की बात करी कि कि नगे लोगों को books of account मेंटेन करना काम पर्सेरी है लिखाए, in the case of any SSC, कोई भी SSC हो, चाहिए वो individual हो, carrying on business or profession, the books of accounts are required to be maintained in the following cases कह रहा है कि आप कोई से भी SSC हो, अगर आप business करते या फिर professional करते हैं, तो आपको books of account करना, maintain करना compulsory है लिखाए, where the income from such business or profession is exceed rupees 1,250,000 in any of the 3 preceding previous year कह रहा है कि अगर आपके last 3 साल में आपका जो received या आपकी जो income है, मैं बात कर रहा हैं, income की, धाई लाग से उपर होती है, last 3 year की income कितने से जादा होती है, धाई लाग से उपर होती है, in any of the 3 preceding previous year or is the likely to be exceed 1,250,000 during the current previous year in case of newly set up business or profession कह रहा है कि दो बाते आपको ध्यार नखने कि आपके अगर last 3 year का जो 3 साल है, उसमें अगर धाई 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 लाग से उपर है, all year के अंदर तो आपको books of account maintain करना compulsory है, और अगर आपका business नया है, उस case में अगर आपको लगता है कि आपके इंकम धाई लाग से उपर की हो जाएगी, तो उस case के अंदर आपको books of account करना maintain compulsory है गोर्मेंट ने ये बात बोलने के बात बोला, if अगर ये condition आप पूरी नहीं करते हैं, तो फिर आप एकोर condition चेक करो if turnover or sale, if turnover or sale has exceeded rupees 25 lakh in any of 3 preceding in, अगर आपके last 3 year में जो किसी भी साल आपका 25 lakh से उपर होता है और is likely to be exceed rupees good morning 25 lakh during the current previous in case of newly set up business पहली तो आपको देखनी कि आपके हर साल में जो आपकी इंकम है वो डाइलाक से उपर होनी चेगी अगर आप ऐसा नहीं है कि आपके इंकम डाइलाक से उपर नहीं है तो आप चेक तरो कि आपका लास्ट री यर में जो टरन ओवर था वो क्या किसी भी साल डाइर 25 लाग से उपर था और अगर आपका बिजनेस नहाँ है तो आपको लगता है कि आपका तरन ओवर किसे जाए जा रहा है पच्छिस ए तो आपको बुक्स अपांट मेंटेंग करना कंपल सरी अभी बास समझ आगे तो यह बात मैंने आपको बता दिए अब लिखाए वेयर अभी बात कुछ और बात है यह तो बात सिंपल हो गए कि हमें समझ में आगिया मैंटेंस ऑफ बुक्स अपांट बाइदा अधर पहला वो लोग जिनकी इंकम लास्ट थ्री प्रिसे लाग से जादा है तो उस केस के अंदर भी आपको बुक्स अपांट करना में इसके बाद जो बाद आती है वो नेक्स प्रोविजनों की बाद आती जो थर्ड एंड जो फोर्थ कंडिशन है वो थोड़ी सी डिफेंट है क्या है डिफेंट लेको पहले मैं यही समझा दो जो बाद लेकिन जो थर्ड और फोर्थ कोईट बात करता है वो थोड़ी डिफेंट बात करता है अगर आपको समझ आए तो ठीक है नहीं तो मैं कवर करने के बाद इस पर दुबारा आओंगा आपको इस बाल कर दुबारा बताओंगा लिखा है वेर प्रोफिट एंड गेंड बात करता है अगर आप इस तरीके का बिजनेस करते हो और गुवर्मेंट ने आपको एक लिमिट दिये कि आप इतने से उपर करते हो तो आपको बुक्स ओप अकाउंट मेंटर करना कंबसरी नहीं जैसे बात करें हम सेक्शन फुर्टिवर एक इंदर गुवर्मेंट ने का अगर आप गुट्स के रिज का काम कर तो अगर आप बात करते हैं जिसमें आप ट्रांसपोर्टर के अंदर आते हो तो उस चेस के अंदर हर वायकल का हर महिने का साड़े साथ हजा रुपर में देदो और सटा साइट हो जाओं मैं आप से बुग्स ओ अपार में डिमांड ने करेंगे अपकी सिंबल तरीके से अगर आपकी पास दस वाइक करें तो हर वाइकल का साल का नबे हजार होता है नबे इंटु टैन नो लाग रुपए अपनी इंकम मान लेनी है आपको बुक्स अखाउंट दिमांड नहीं करना लेकिन आप जित पर आड़े आते हो कि मेरी इंकम साड़े 7000 से कम हैं, कम हैं, कम हैं तो गवर्मटन नहीं कहा कि आपको क्या मैंटेन करना पढूरे काउदे टहेंकी है ऐसी बात करता है пять स्फच्छन 44 बीबी दुटेंगी पाबर फिएक से रिलीटेड लिगाँ and SSE has claimed his income to be lower than the income prescribed those provisions during the previous year जो बताईगी बाती है अगर आप उससे कम शो करते हो तो तुम उस केस में क्या जाओगे उस केस में क्या करोगे आपको books of account maintain करना कम परते है पुरूफ कैसे मिलेगा कि आप कितना कमाते हो मानलो यहां मुससे एक section छूट गया इसका नाम है section 44 AD जो हमें बताता है कि अगर कोई भी बंदा अगर कोई भी बंदा जितना भी कमाता है उसका 8% अपनी income मानलेगा तो हम उससे books of account maintain करना कम पर सरी नहीं बोलेगा लेकिन कोई कहता है मेरा profit कम है तो profit कम है तो कैसा पर चलेगा तुम books of account maintain करते होगे तब ही तो बतारो मेरा profit कम है गुवर्मेंट ने कहा का तुम इस limit में नहीं आते या books of account maintain नहीं कर रहे तो आप अपनी income छो कर दो 8% के साथ तुम आपको छूएंगे नहीं लेकिन अगर आप उस्ते कम शो करते हो तो उस case के अंदर आपको books of account maintain करना कमपलसरी है और साथ साथ आपको section 44 A.B. करना tax audit भी कराना कमपलसरी ये बात इसी इंदर बताएं section 44 A.D. क्या लिखाए where the provision of section 44 A.D. close 4 क्या लिखाए where the provision of section 44 A.D. close 4 are the compulsory and his income exceeds the maximum amount not chargeable to tax in the any previous year उसने कहा अगर आपकी income अगर आपकी income कि धाई लाग से उपर है क्योंकि धाई लाग तो माफी ये क्या लिखाए ना maximum amount not chargeable to tax in the any previous year अगर तुमारी income क्या होती है धाई लाग से उपर होती है और तुम आठ परसेंट भी कम शो करते just like example के लिए मैं आपको बता जिता हूँ माल लो मेरा financial year मेरा turnover था वो 60 लाग रुपे का था और मेरे हिसाब से तुम्हें income होई वो 3 लाग 20,000 रुपे की लेकिन हम जो बात कर रहें section 44 AD के हिसाब से अब ये तो बात बात में करता हूँ माल लो मेरा turnover है 60 लाग का और मेरी income आई 3,20,000 रुपे का आपको कोई टेक्स नहीं देना तो ये क्या बोलते है टेक्स not chargeable income यहाँ पर कोई टेक्स चार्ज नहीं होता आपका गोर्मेंट ने का अगर तुमारी income धाई लाग से उपर है और तुम अपने turnover का 8% से कम शो कर रहे हो 8% से कम शो कर रहे हो तो उस case के अंदर आपको books of account maintain करना कम पसे आपकी turnover 60,000,000 का है कितने का turnover है 60,000,000 का है और आपने अपनी income 3,20,000,000 दिखाई है जो धाय लाग से जादा होती है साथ साथ और section 44 AD कहता है 4 कि आप अपनी income का कम से कम 8 पर रहे हैं तो शो कर रहे है अगर आप नहीं शो कर रहे है तो आपको books of account maintain करना कम शरी है दूसरा कहता है कि आगर आपने किसी साल अगर आपने किसी साल आज आपने section 44 AD को ले लिया आज 44 AD को adopt कर लिया तो आने वाले 5 साल तक आपको इसे section को follow करना है क्या करना है section को follow करना आपने इस साल follow कर लिया इस साल follow कर लिया लेकिन next year आपने अपने इंकम कितने परसंद दिखा दी 5% तो government ने का जिस साल अपने इंकम आप 5% दिखाऊ गो उस साल तो आपको section 44 डबल एक एंदा books of account maintaining करना compuls तरिये और साथ-साथ text audit भी कराना compuls हरी है तो क्या कराना compuls हरी है section 44 A B करवाना है और साथ-साथ क्या करवाना है section 44 A के इंदा आपको books of account maintain कराने भी कम दर्सरी है के लिए और उसके बाद जिस साल अपनी इंकम आप 5% से कम दिखाऊगे तो आने वाले जितने नेक्स 5 साल है उसमें आप section 44 A.D. का benefit नहीं ले सकते मतलब उस case के बाद और फिर आप 8% इंकम दिखाना चाओ तब भी नहीं दिखाऊगे सर में आगर 12% इंकम दिखाना चाओं तो government नहीं कोई नहीं minimum आएट है अगर जादा दिखाने जाओ तो हम आपको बना नहीं करें तो मेरी बास समझ आगई वाले कि अगर आप जिससाल 8% से उपपर दिखाओं तो आपको books of account mental करना complex हरी है जिसससर आप 8% से कम दिखाओं तो आपको books of account mental करना complex हरे है और साथ साथ आपको section 44 A.B. आंँ और जिस साल आप 8% से कम शो करोगे तो इसके बाद तो नेक्स पांच साल आएंगे उसके अंदर सक्षिन 44 AD का benefit है नहीं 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 ले सब्सक्राइब अगर सब्सक्राइब 5% है तो फिर आपको टेक्स ओडिट भी करानी पड़ाईगी और भुक्सर पर कम मेंटेन भी करना लिखाए नोट के अंदर नोट एस पर दर सक्षिन 44 AD क्लोस को मैं भी बढ़ाऊँ आपको वेर इन एलिजेबल एसी वो क्या होने चाहिए एक एलिजेबल एसी होने चाहिए आपको बेक्सर अपर भी में इलिजेबल एस नोट करेंड लिजेबल एसी नोट पर दर सक्षिन 44 असेस्मेंट या सब्सेक्वेंट तू या सेस्मेंट या रिलेटिंग तू दा पीवेस या इन विच दा पॉफिट हास नॉट बिन डिकले अनी अकॉर्डेंज विद दा पोविजन आप सेक्षिन 44 एड उसे सिंपल सी बात कही कि अगर तुम जिस साल इस सेक्षिन को नेक्स सब्सेक्वेंट आएंगे 5 साथ आप सेक्षिन 44 एड का बेनिफिट नहीं लेज़ें के लिए तो मैंने आज आपको जो सैक्षिन पढ़ाया वो सेक्षिन का नाम था सेक्षिन 44 एजिसका नाम था कंपल्सरी मेंटेंड बुक्स ओफ अकाउंट जिसमें इसको दो पा अगर आप इस केटिगरी के अंदर ब्लॉक करते हो तो आपको कैश बुक बनानी पड़ेगी जेनरल बनाने पड़ेंगा और लेज़े साथ साथ आपको कारवन कॉपी और बिल्स नॉट रिक्वाइड इफ लेज जन आरेस 25 अगर वैलो 25 उपर से कम हैं तो मैंने नहीं करना और इस्पेशलि अगर आप मेडिकल प्रेटिशनर्स हो तो डेली केस रेजिटर बनाने की कौन कौन से केस आरे साथ साथ आपको इन्वाइनटी ऑफ ड्रॉक की मैंटेन कर दिए कि इन्वाइनटी कितनी ड्रॉक्स क्यारी कितनी जारी है यहां लिखाता है अबब बुक्स अगर आपका ट्रॉबर कितनी से जादा हो जाए आपकी ग्रोस रसी डेल लाग रुपेश से जादा हो जाए हर यह के अंदर तो आपको बुक्स अपका मेंटेन करना कंपल सरी है दूसरा अगर आपका बिजन नया आए तो उसकेस के अंदर भी आपको ही सोच नहीं कि अगर मेरा ट्रॉबर दिमेरी ग्रोस रसी डेल लाग से जादा जाएगी तो उसकेस के अंदर आपका अकांट मेंटेन करना कंपल सरी लेकिन आप जिस साल आओगे तो उस ताल एक अप्ल को ही आपको डिसीजन लेना ही कि मुझे भूक्सप अप्ल मेंटेन करना है या नहीं आप बात करी तीनों सालों के इन ही email कि बात बात 달 सालों के बात, हर सालों नहीं करने हर बात के ऐस साल को रियंत दॉद कि घर स्पूर और अजह होगा तो के तो आपको ब्रियां जो करनाoda गम कर से हैं In the case of any SSC, carrying on business or profession, the books of account are required to be maintained in the following cases. अगर आपकी income धाई लाग से उपर हैं और आपका turnover और बोला है 25 लाग से उपर हैं, दोनों में से आप कोई भी condition पूरा करते हो, तीन सालों में लगा था, तो उस case के अंदर आपको books of account मैंटेन करना कम कर सेगे। लेकिन अगर आप section 44 AE, section 44 BB, section 44 BB के अंदर आते हो और government ने जो limit बताईए उससे कमपर अगर आप जाते हो, तो उस case में आपको books of account मैंटेन करना कमपर सरी है, साथ-साथ आपको tax audit कराना भी कमपर सरी है. Section 44 AD की बात करता है, अगर आपने किसी साल इस provision को drop कर तो आने वाले पांस सालों तक आपको इस provision को follow करना है, लेकिन अगर आप इस साल इस provision को छोड़ देते हैं, तो आने वाले next पांस साल है, उसके अंदर आप इस provision का benefit नहीं लिए सकते. अब बात करते हैं section 44, अगर आप इस की summary अगर मैं बात करूँ section 44 की summary बताओं तो मैंने आपको यही बताया, कि books of account में अधर के लिए पहला तो आपकी income धाय लाग से उपर होनी छेगी, दूसरा आपका turnover 25 लाग से उपर होनी छेगी, और तीसरा अगर आप section 44 AD को adopt नहीं करते या section 44 AD को adopt नहीं करते, या section 44 AD A को adopt नहीं करते, या section 44 BB को adopt नहीं करते, तो आपको books of account maintain करना compulsory है, section 40 AD बात करता है small business की, जो हरतरा के business आते है, section 44 A की बात करता है goods carriage जो up to 10 truck तक है, section 44 AD की बात करता है जो professional, जो notify करें इसके लावा को professional है, BB बात करता है, NR मतलब non-religents जो exploration को काम पतल प्रेल दूनने के काम करता है, और BB जो बात करता है, tanky power project, कोई ऐसी company होते है, जो आपके पास आती है, और आपका पूरा business ready करके जाते है, कि आप सुच जबाओ आपका business start हो जाते है, तो बोलते है tanky power project, तो अगर आप इस तरी पैसन गे केस में, 3 यर में, all में क्या होना चाहिए आपकी इंकम, डेर कुरोड से, तेर लाओ रूपे से जो सिर्फ अधीक होना चाहिए, दूसरा, अदर केस में, लगादार तीन सालों में, पहली आपकी इंकम क्या होना चाहिए, पलस होना चाहिए, दूसरा, आपकी turn over 25 लाग से क्या होना चाहिए, सेल या टरनोबर अधिक होना चाहिए, सेक्शन 44 AD, सेक्शन 44 AE, सेक्शन 44 BB, सेक्शन 44 BB, lower income as prescribed, या specify in the provision of the section 44 AD, सेक्शन 44 AE, सेक्शन 44 BB, और सेक्शन 44 BBB, अगर lower दिखाओगे तब ही तो आओगे, अगर higher दिखाओ तो यहां आने की जबत क्या है, अ आपको समझ जागे है, section 44 AE किया बात करता है, इसके बाद जो आपका section आता है, वो section आता है 44 AE, हमेशा बात आती है tax audit, कि किन-किन लोगों को अपनी tax audit कराना कम पल साई, हमेशा आपने सुनाओका tax audit करानी होती है, कब करानी होती है, कब करानी होती है, क्या limit है, क्या condition है, तो 20 है और उसके business से उसको 100 लाख रुपे का turnover होता है 100 लाख I mean तूसे 1 करोर कितना turnover होता है 1 करोर रुपे से जादा का turnover होता ही तो उस case में उसे tax audit कराना compulsory है अगर profession है क्या है अगर उसका profession है जैसे वो chartered accountant है जैसे advocate है जैसे कोई technical consultancy है तो अगर उसके income 50 लाख रुपे से जादा होती है तो उस case के अंगर आपको tax audit कराना compulsory है लेकिन अगर आपका turnover 1 करोर से कम भी है तब भी आपको tax audit कराना compulsory हो जाएगा अगर आप section 44 AD section 44 AE section 44 BB section 44 BB जो presentive income है उससे कम दिखाते हो तो आपको tax audit कराना compulsory है जैसे गोर्मेंट ने तुम्हें बोला 8% मैंटेन करना है तो उससे कम करो तुमाई टन ओवर 50 लाख है तो उस case में आपको tax audit कराना compulsory है तो गोर्मेंट कैसे मान लेगी तो माने 8% इंकाम है या 10% या 2% या 3% इंकाम है तो कमेंट ने का तुम books of account मैंटेन करो मतला सासा तुम section 44 A को follow करो सासा तुम section 44 A B को follow करो अगर आप follow करोगे तो आपको tax audit कराना compulsory है यह बास समाझ आपको तुम आपको तो आपको tax audit कराना है लेकिन अगर आपको अगर तुम section 44 A D section 44 A E section 44 B B section 44 B B के अंदर आते हो और उसके अंदर आप limit कम show करते है तो government ने गाहा का income आपकी जो बताएगी उससे show करते है तो आपको tax audit साथ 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 books of account मैंटेन करना compulsory के लिए आई आगे लेकिन सर हमने तो पढ़ाये कि presentive income section 44 A D के अंदर अगर मेरी इंकम 200 लाग तक है कितनी है 200 लाग तक अगर अचलो आगी पढ़ लेंगा अभी आने वाला है where a person carries on a business as per section 44 A D and the claim date अगर कोई percent हो किस के अंदर आता है section 44 A D के अंदर आता है जो income from such business is lower than 8% of turnover and 6% online banking transaction करता है अगर उससे कम दिखाता है अगर आप नॉर्मल से केश वेस्त में तो 8% लेकिन अगर आपको सरकाम banking system से होता है तो 6% के लिए government ने बोला है कि government किसको मोटी बढ़ाना चाहती है digitalization को बढ़ाना चाहती तो government ने बोला अपने turnover का 6% करता है अगर आप इसके थुरू माल बेगती हो बैंकिंग ट्रांजेक्शन करता है बैंकिंग चैलिंग तो पसर लेते देते हो वसकेस में आपको turnover कितने पसंगे 6% का अपने इंकम मानने लेकिन अगर आप उससे कम दिखा दो 8% और 6% में तो आपको क्या करना है tax audit काना कम बलसरी हो जाएग and his income exceed the maximum amount not chargeable to tax क्या है आपकी इंकम क्या हो निचिए उससे धाय लाग से ओपर हो निचेगी तभी कर सिते हो जैसे एक्जाम्पल के अंदा है मेरी टर्न वा साइट लाग है मेरी ग्रोस इंकम कितनी होगी मेरे साब थीन लाग इंकम है तुष खुप कंस एक्राट मेरी इंकम कितनी निका होगी मेरी निकेल थीन लाग 14ytt तुष क्यों हो ने चाच्सडम क्या थिन लाग-र। क्या जीग वो किल भीर में तुष क्या होगी म्नें जाख zero हईख ग्रहेम क्या वरी यवादी धन्ट साबर आँ क्या कियता है आपके इंकम किनियों चाहिए मैक्सिमल 4,80,000 किनियों चाहिए 4,80,000 अगर आपको टेक्स ओडिट नहीं करानी है तो कि लिए मेरी बास समझ आगे दो बात ही हो गई ना पहली तो आपको 60,80,000,000 अगर आपको 40,80,000 अगर लेकिन आपने देखा नहीं मेरी इंकम तो 3,80,000 अगर तो उपड़े तू टेक्स ओड़ा माफ नहीं है तू क्या कर बुक्स ओप अकांट मेंटेंगा और क्या कर टेक्स आपको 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 आपक कर्दें ऐसे राइलाग एक परदीने का इस्टेरा कि अधर आप 2 पर भी मौल्न निए गया टाइलाग स्या प्रदीनी काइलाग तो इस्टेरा एक अधर रहुआ हो पर गजा में या तो गें बुफर गजी हो आट परसेंट के हिसाब से तुम अपनी इनका मान हो उसके बात तुम जो तुमारे स्लैबरेड आता उसके अगोडिंग के पासा दो बात यहां पा लिखिए section 44 a b किसकी बात कलता 1 car for the section 44 a b के साब से आपका टनोर कितना हो अची ऐकर से उपर हो तो आपको टेक्स ठोड़िक ठानी है लेकिन section 44 a d के साब से लिमिट कितनी हो गी दो कर अगर आप 2 कर अगर आप 2 कर तक आते हो तो आपको पूसर पर मेंटेन करना अगर कोई लिमिट फोलो करता है है मैं टीप एक्षिंट के इन्दा जा इकलता है तू कमेंट ने का ठीक है तू आजा तरी लिमिट कितनी हो जाए कि audit के लिए भी दो कर्ट से उपर हो जाए Section 44 AD के साथ लेकिन तू कहजा नहीं से मिंगा 8% से कम तो तरी लिमिट कितनी है Section 44 AB के साथ से 1 कर्ट अगर तू AD कर्ट करता है तो लिमिट 2 कर्ट से उपर है तो तूझी कम पर से tax audit को आना है के लिए अगर तू 44 AD को नहीं लेता तो तरी लिमिट कितनी है 1 कर्ट और अपनी मुक्सक अकांट मेंटेंट का साथ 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 टेक्स और अपनी आपकितनी है तो लिमिट किस पर अपलाई नहीं होती तो लिमिट किस पर अपलाई नहीं होती नहीं चले वो अच्छी बात है निए सार्टिंग सेशन में बोला कि सार्ट होने के साथ ही बोला कि अच्छी आज़ा थे आपके उपर बर्डर नहीं अगर आप ऐसे करते हैं अब आता है section 44 AD जिसके लिए आप इतना पीछे ये बात इस बात को इतनी बार आपने रिमीट करा हर जगा रिपिट करा section 44 आप जब भी किसी की आईटियार बरोगे जो business line से belong करता है किस से belong करता है जो business line से belong करता है तो उस case के अंदर हमेशा आपको ये word पूछा जाता है you are declare our income presentive income section 44 AD हल जगा ये लिखा हुआ you are liable to you are like to go presentive income जो बात करता है section 44 AD government ने इस provision को इसलिए लाए है ताकि government के ओपर ना तो burden पड़े और ना ही SSE के ओपर burden पड़े government चाहती है कि हम छोटे वेपारियों को परिशान नहीं करना चाहते है क्योंकि जब हमारी team में जाती है तर दस बार लोगों की team होती है government कहती है उनकी cost बहुत जादा होती है कई बार कुछ ऐसे लोग क्लाइंटों के पास बहुत जादा है इसका नाम में section 44 AD जो बात करता है presentive income की बात करता है क्या बात करता है presentive income की बात करता है not standing anything containing to contain in section 28 to 43 कहता है कि income tax के सभी लोग को set aside कर दो सभी लोग को भूल जाओ साथ साथ ये मान लेना तुम्हें 28 से लेकर 43 तक का benefit दे दिया गया not standing anything containing to contain in section 28 to 43 से उसने कहा है कि section 23 से लेकर 43 तक की सभी प्रोविजन को क्या कर दो हटा दो क्या कर दो प्रोविजन को हटा दो अगर कौनसे scheme लेते हो section 44 AD लेते हो तो आप section 28 से लेकर 43 की जितने प्रोविजन थे सब को भुगल जाए के लिए है इसके बाद ये तो पहली condition है कि आप अपने mind में ये बाद सोच लोगें कि अगर मैं section 44 AD को adopt करता हूँ तो section 28 से लेकर section 43 C तक जो भी होंगे जो भी deduction मिलती होगी वो हम नहीं ले सकते हैं पहली बाद तो ये कि लिए ना हम depreciation अलाव कर सकते हैं और नहीं कुछ चीज का benefit हम लोग ले सकते हैं दूसरा ये benefit किस-किस को मिलेगा in case of any eligible SSC सबको नहीं मिलेगा किसको मिलेगा eligible SSC को मिलेगा जो किसके अंदर engage हैं जो eligible business के अंदर engage है और जो अपने turnover का कितना percent show कर दें 8% of total turnover gross receive of the SSC in the previous year on account of such business कहाई कि अगर तुम अपने 8% turnover का show कर दो या फिर gross receive का 8% show कर दो जो तुमने last year में कमाया है तो उस case के अंदर ये provision आपके उपर अपर अपलाई हो जाएगा के लिए sir or a some higher than claim to have been earned by the eligible SSC 8% minimum लेकिन अगा तुम 10% रिखा हो जाते हो तुम ने का मना नहीं है तुम आ सकते हो 10 रिखा सकते हो 12 रिखा सकते हो 15 रिखा सकते हो 100% रिखा सकते हो हमें कोई problem नहीं है लेकिन कितना और जी 8% से जादा होना चाहिए अब यह तो हमने कर लिया लेकिन हमें यह बात याद रहें किसकी बात कर रहा है eligible SSC eligible SSC कौन होते हैं पहला individual, दूसरा HOF, तीसरा partnership firm और इसमें cover नहीं है not LLP और company अगर आपको इसे पूछे legal SSC मतलब कौन कौन से SSC के ओपर apply होता है, individual के ओपर apply होता है, HOF के ओपर होता है, partnership के ओपर but does not apply LLP और company तो मतलब अगर किसी company की तुम ITR भरते हो, या किसी LLP की ITR भरते हो, तो session 44 AD का benefit आपर नहीं ले सकते हैं दूसरा, उसने क्या ना करा हो, claim ना करा हो, is not claim deduction under section 10AA और 1080IA to section 80RB तर, जो बात करता है special deduction की तो आपने 10AA का benefit नहीं लिया होना चाहिए, यह आप लोग जानते हैं, क्या चीज का benefit है आपको पता होगा, तो आपने नहीं पता होगा तो आपने हमने उपर दो बाते पढ़ी जी, पहला eligible SEC होना चाहिए, eligible SEC में हमने पढ़ा individual को अलाओ है, HOF को अलाओ है और partnership firm को अलाओ हो, बट किसको अलाओ नहीं है, LLP को अपलाई नहीं है और company को अपलाई नहीं clear, और साथ साथ उसने ना तो 10 A का benefit लिया हो और ना ही SECTION 80 IA to SECTION 80 RRB का benefit लिया हो eligible business क्या हो, कहता है, any business, कोई भी business, except क्या हो, except business of applying, hiring or leasing goods carriages as per SECTION 44 A कहता है कि आपका business transporter का नहीं होना चाहिए, क्यों उसके लिए तो SECTION 1 के Specially बनाए, SECTION 44 A पहले तो business नहीं होना चाहिए, दूसरा, WHO is not turnover gross receipt यह तो लिखा है, whose total turnover or gross receipt does not exceed 2 crore उसके नहीं होना चाहिए, 2 crore से उपर नहीं होना चाहिए यह gross की बात हो लिए, उपर भी 8% हमारा gross profit and industry थी तो gross मतलब तुम्हारी income, असके बाद तुम अपनी tax निगालोगे, advance tax गटाओगे, सारे benefit दोगे न तुम्हें 8% से उपर ही बैटता है, क्योंकि एक्शल में रहा है, direct expense होते है उन्हीं पर खर्ची ज्यादा होते है पर खर्ची ज्याद तुम्हें किसी चीज़ का benefit नहीं मिलेगा तुम जो 8% निकालोगे ना उसको माले तुम्हें सारे डिक्सिन ले ली तुम्हें सारे ख़चे करता दिये तुम्हें तो हमेंशे profit के इसे calculate करते हो? revenue minus expense करते हो बने एक पर अब निकम आ रहता है वह उसा गना रहते है नगी किसे वह उपने पर इसके बहुत एग रहते हैं उसके विलाबां को यह बैंफिट नहीं देंगी मंतलब यह मल निकाले उन ताम नेट आगया मतलब सेक्शेशन चशेये स्क्वेश्वण है कर Works 루吗 फेरह कि सटेंख बेनी इन ज्यक्तु और कि सी और को बैंफिट नहीं ले सकते hiring बट 28-30 का benefit नहीं ले सकते के लिए है लेकिन या लिखा है whose turnover whose total turnover gross receipt does not exit 2 curve 2 curve से जाधे नहीं अगर 2 curve से जाधे होगी तो आप tax audit के अंदर चल जाओगी तब ही आपको section नहीं मिलेगा लेकिन लिखा है this section does not apply ये section किस किस पर apply नहीं होता आप person carrying on professional as per section 44A जो किस के अंदर आते हैं जो एक अंदर आते हैं और एक अंदर में आपको बताये थे वो आर्टनों नाम आपको यादे सबको medical engineering architecture technical accountancy और interior decorator और as per notify the government the government notify and or a person engage in the nature of commission on brokerage अगर आप कोई koga काम करते है commission का काम करते है the brokerage का काम करते है आपको पापा अब बोकराई नहीं होगा person carrying on any agency business कोई किस को करते ई है agency business करती है तो उसके अपको भी apply नहीं हो consequences क्या कहता है consequences all deduction under section 30 238 including depreciation shall be deemed to have been allowed. इसका मतलब अगर आप तुम सेक्शन में आते हो तो ये मान लेना कि तुम्हें किसका benefit मिल गया है section 30 से लेका अर्थिसका सारा benefit मिल गया. उसके अंदर ये भी मान लोगी कि आपको depreciation भी मिल गया है. Return down value of assets used for the purpose of such business shall be calculated as if the depreciation have been ही calculate करोगे जैसे एक normal business के अंदर आपको करना होता है. बट तुम्हें अमान लोगी कि तुम्हें उसका benefit मिल गया किलियर है. गोवर्में ने इसलिए करा कि कि किसी के उपर hardship नहीं डालना चाहती तो गोवर्में ने simple से पाविजन निकाल दिया. बास समझ आगे मेरी के लिए आज से कुछ साल पहले अगर कोई section 44 AD के अंदर आता था तो उसको advance tax नहीं बनना होता है. आप सभी को पता है कि हम सभी को अगर हमारी income 10,000 उपर से जादा है taxable income जिसमें हमारी tax 10,000 उपर से जादा है तो हमें advance tax भरना चाहिए और advance tax नहीं चार बना जाता है पहला 15 June को दूसरा 15 June को फिर दूसरा 15 September को तीसरा 15 December को और 14 15 March को पहला जो 15 June को जाता है जितनी तुमारी taxable बनती है जिए तुम मानती है इतना कमाऊँगा में फिचर में उसका 25% टेक्स देना होता है आँ वो advance tax बता रहा हूँ दूसरा अगर को इस सितंबर मन में आता है तो उस advance का जितनी तुमारी tax बनेगा फिचर में उसका 45 पर सब्सक्राइब सब्सक्राइब % 2 looking मैं चोंब कि पंदरा दिसम्बर वत गूच के इतना होता है पिचेतर बनेगा 65 पर सूर्खेージ के सब्सक्राइब यसर्च में जो तुम्नेगा सब्सक्राइब १ैम् PPE पच्छीस तो आज देदे बच्छा कितना पच्छीस तो आज देदे पंदरा मार्च लेकिन गुवर्मिंट ने का कि अगर आप क्या करते हो सक्षिन 44 AD को अडॉप करते हो तो eligible esth is required to pay advance tax however is not required to pay advance tax in the installment तुम्हें installment में tax नहीं देना के लिए है he is to pay whose advance tax in one go on before पंदरा मार्च of financially उसे कटर देना है पंदरा मार्च तक सारा टेक्स एक बार में भार देना installment में नहीं मांग रहे तुम पंदरा मार्च को एक बार में तुमारा टेक्स बनता है वो देके नत्की हो जाओ अगर इंकम 10,000 रुपर से जाता के टैक्स बल अगर आपकर टैस्ट 10,000 रुपर से जाता बनता है उसके इसके में ओके गोटिट में उसके में पौर्इन हूंच को आजाओ था आजा शीं की क्या लेजिब अलिबडब श्चाषिद केले प्रौफ फोल्ब घूर अने कि इयर previous year in accordance with section 44 AD and his declared profit for the any of five assessment year, five relevant assessment year to the previous succeeding such previous year not in accordance with the provision of section 44 AD clause 1, he shall not be eligible to claim the benefit of the section 44 AD for the five subsequent relevant year to the relevant assessment year, sorry, I repeat this, where, because if you say it will be simple, I will tell you, that is the only thing I have told you, that is the only thing that you have I have told you, that is the only thing that you have to do with the exception of the case, if you have to do with the exception 44 AD, if you have to do with the exception 44 AD, नहीं ले से जैसे 19 बीस में मैंने section 44 AD को adopt कर लिया 9 20 21 में section 44 AD को follow कर लिया लेकिन section 21 22 के अंदर मैं section follow नहीं कर लिया तो उसके आने वाले 5 साल जो भी होंगे उस सालों के अंदर मैं गाली नहीं बख रहा हूं तो भी तुम सोचे बार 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 गाली बख रहा हूं कि या बता रहा हूं वे उसके वेशाट पांट सालों में अब इसका benefit नहीं ले से लगता है और संस चला जाता है तो उस चक्र में आपको यहादक नहीं वाली बात इस सिंपल बता रहा हूं अगर तुम्हें अटप कर तो 5 सां टक follow करने अगर तुम किसी साल इस स्थिन को फोलो नहीं कर पाते तो आने वाले next सालों में पांच सालों में आप इसका वेन पिड नहीं ले देगा सर्थ एक बार वेन इनकित लेख लेना पड़ेगा और किसी साथ छोड़ देते हो लेकिन गुर्णमेंट का इंटेशन ऐसा नहीं होना चाहिए आप सभी जानते है पांस साल के पीरेड बहुत लंबा होता है कई बार कोई बंदा जमीन से आसमान पर पहुच जाता है कोई बार आसमान से बंदा जमीन पर आजाता है तो इसनी बड़ी हार्ट शिप तो देनी ही को इग्णोर भी नहीं कर सकते जो चीज़ आपको बता लिए तो यही बात इस सेक्शन के अंदर हमने आपको बताई यह आपको गिवन होनी चाहिए जो इसके नहीं होता है कि अगर चोटे वेपारियों आपका टनों हमेशे एक कवर से नीचे रहता है कि आज 20 से कल 30 होगा कि अगर तुम बताऊ को अडू नहीं करोगे सक्शन फुर एडी को नहीं होगे तो आपको एक कांट्यन रखना पड़ेगा जो आपकी अकाउंटिं करे जुए जए रेटन फायल करें चाहिए जो आपको अपका ऑन्टिक रोगेगा जो आपको की अपकाउंटिक करें अग सारे पोविजन करें पिर आपको टैक्सी ओडिट करने के लिए कि यह हायर करना पड़ेगा उस को लक्से पैसे दोगी उतना खर्चा कंदाना करते वह एक लाग पर फिर भी वह ले जाएंगे बोलु को मिन गया तुम इतना हार्ट शिप्नी हो रहा पर अपनी इंकम का अर्ट पड़ू या हो जाएगी ठीक है section 45 AD यह बात वही है जो पीछे दोनों बाते मिक्स थी any eligible SSC to home section 44 AD clause for apply and whose total income exceeds the maximum amount not chargeable income कितनी से ज्यादा है डाइलाग रुपस है ज्यादा है और two tax shall be required to the minimum books of account as per section 44 AA and get them audit as per section 44E अगर तुम इसे कम पर दिखाते हैं तुम्हें क्या करनी पड़ेगी पहला तो आपको books of account maintain करनी पड़ेगी कि जो किस के इंदे books of account maintain होती है 44A के अंदर होती है और साथ सर आपको क्या करानी पड़ेंगे tax audit करानी पड़ेगी किसे एक chartered accountants है जो आपको एक note बना कर देगा आपको पूरी balance sheet ठीक है उसके व्याप से आपको आना पड़ेगा section 44 ADE के अंदर किलियर कित्नी पाल समझागी अब जो section आपका start होता है वो section आपका transport operation बिजन अब जानते हो are car transport क्या होता है जो goods carriage करता है अंद 나올 लोजने का काम रचता है अगर आप कोई ऐसा business करते हो क्या करते हो अगर आप कोई ऐसा business करते हैं और किस section को आप अड़ोप करते हो section 44 E को अड़ोप करते है तो government ने simple सा बोला good scale at any time during the year the income shall be deemed to be 7500 per vehicle for every month और part of the month ठीक है complete month और part of the अगर आपने का किसा है मैं 5 April को लाया तो पूरे साल की बात होगी ठीक है part of the month की बात कर रहा है ठीक है during month और part of the month during which such goods vehicle is owned by the SSC in previous year or such higher sum as declared in the return of income by the SSC साड़े साथ तो तुमारी मलजी government ने बोला साथ साथ हो लेकि तुम जादा देना जाता हो असाथ जाद नो जादा तुम मुझे कोई दिखर निए भाई साड़े आसाथ तो मैंने मिनियों बोले लेकिन तुम आठ नो दर देन जाता हो तुमारी इक्षा है अब देशक को आपको मना नहीं खा लेंगे मैनिम्फट अब फोज को चुछ नहीं न। मुझे का इमान दालो इतनी बास समय आगे आप इसका काम करते हो तो आपको अपनी हर वाइकलर कितने पसंद सो करना है साड़े 7% है लेकिन कंडिशन यह कि आपके वाइकल दस वाइकल से कम होने चाहिए करने लांस दूरिंग गवेस से अगर आपके गवेस कंडिशन आपकीज्ज तरफ्यागर कई आपकी दस नीचे वाइकल तया उप संद गट है चिस भी साल आपके वाइकल 10 से अपर ऊगए त पिस ऑनी स्थिए दूरिए अट धी है मड़ना सब्सक्राइब आपका इक जुलाइए को जो आपका था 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 आपको था था अब बोड दस वाने लेकिन आपने एक जुलाइए को गंदे आपके बाइक आपकर कितने वहाँ ग्यार हो गड़ुत फिर आप इस सक्शन दर नही चाहे आपने क्या करा हो उसको higher purchase पे लिया हो या फिर इसकी payment इंस्टॉल्मेंट पे की हो तेके higher purchase और on installment and for which the whole or part of the amount payable in still due shall be deemed to be the owner of the such goods आपको higher purchase पे लायो या इंस्टॉल्मेंट पे तो इसके क्या माने जाते हो मालिक माने जाते हो जिस दिन से तुम उसको लेका है उस दिन के दिन सही आपकी वह मानी जाएगी क्या हो आपका गुर्स है और उसको आपको साड़े साथ परसेंट देना है आपको गुर्ट चले या ना चले गुवर्मेंट को से मतलब नहीं आप दिन में दस बाल चलाओ या साल में दो बाल चलाओ गुर्मेंट ने का हम तो साड़े साथ हजार रुपे के साथ साथ हजार रुपे के साथ साथ हजार रुपे के साथ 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 हजार रुपे के साथ सब्सक्राइब करेंगे लेकिन वह उसके अंदर कंसेडर नहीं होगा आपकी फटल इंकम के अंदर ठीक है बस समझ आगे इसके बाद रिटर्ण डाउं वैलियो फसे यूज फोर दा पर फॉर सच विन्य शेल बी इसके अंदर बहसे आपको इसके अंदर भी करना है के लिए रहे हैं अगर आप इस इस इसक्रीम को अड़ाप नहीं करते है अगर आप नहीं करते हैं वी इसके अंदर बीजनेश कोंसा था एई होगा यहां बीजनेश बीजनेश कवर्टी जाल बीजिए जैल बीज आपको इसक्टलोड दो बाता है अगर आप अपनी इंकम शाड़ से कम दिखाना चाहते हो तो उस केस के अंदर आपको कहां चला जाना है अगर आप क्या करते हो उससे कम देते हो तो आपको क्या करना है सेक्शन 44A के अंदर जाना है और साथ साथ सेक्शन 44A को भी फुलो करना है फाइब कहता है यह किसके अंदर भी कबर होती है बाद यह आपने सेक्शन 44 40B पढ़ा था जिसमें हमने पार्टनर की रिमुनेशन के बारे में बता रहे था जिसमें आपको इंट्रेस अलग कराया था और अधर इमुनेशन अलग कराया था इसमें बताया था कि इंट्रेस मैक्सिमा आप कितने परसंट तक अलाग कर सकते हो बारा परसंट तक अलाग कर सकते हो only किसको मिलेगा non working और working partner को मिलेगा remuneration किसको मिलेगा working partner को मिलेगा और book profit के हिसाब से calculate करना बताया था इसमें का कि आप ये भी मान लोगे कि आपने उसका benefit भी आपने दे दिया क्या employer को दे दिया तो in the income compute under section 44AE are subject to the deduction of the partner remuneration under section 44AE 44 small b तो आप ये मान लोगे कि आपने उसका benefit भी दे दिया मतलब जितना निकलेगा तुमाना net निकल जाएगा उस पर तुमने टेक्स देना है और ये मान लोगे तुमने सारा benefit ले लिया के लिया रहे अब बात आती section 44AE की कि किसकी बात आती है section 44AE की प्रेजिटि टेक्शेशन स्कीम फॉर थ्रशान शेल कि प्रसंड कि अगर कोई बन्दा उनके लावा कोई प्रोफेशन करता जो मैने वहाब पर बताएं भ्रेजिटि अब पर बताएं धिस तार्टिंग बताया ते कि बताएं पर में अनके लावा कोई बिजनेस्ची है बंदें की चो प्रोफेशन के अंदर एंदर आता है किसके अंदर आता है उस केस के अंदर अगर आपकी लिमिट पचास लाख रुपेस से जादा है तो आपको सक्षन नहीं मिलेगा और कब मैं तो आपको मिल जाएगा अभी बतातों प्रोफेशन अलग होता है वो ग्रोस रिसीव लिखा था मां इंकम ने लिखे है यहाँ पर क्या लिखा है यह प्रोफेशन मां प्रोफेशन ने लिखा था मां टर्न ओवर लिखा था यह ग्रोस रिसीव दो नोट एक्सिट 50 लैक इन अनी प्रीवेश यह असम इकल तो 50 परसंट ओफ ज्रॉप दा एससे इन प्रीवेश यह ओन अकांट आप सच्छ पॉपेशन और हाया संप क्लेम तो हैब बीन अउन बाई दा एससे इनकम चार्ज तू दर टेक्स अनना सक्षन पीजीबीप के लिए रहे तो गोर्मेंट ने क्या बोला कि आप जितना कमाते हो सक्षन 44 ADK उस सभी का 50% तुम अपनी इनकम मालेगे चोटा नहीं 10% नहीं 5% नहीं सीधा 50% क्यों आप जानते हो जो प्रोफेशनल का केस होता है अगर मैनिफेक्शिंग का बीजन से तुसमें कोस्तिंग का पार्ट जादा होता है फ्रॉफिट थोड़ा कम होता है लेकि अगर प्रॉफिक्शन की बात होती है वहां प्रॉफिट जादा होता है कंपर जान डे आदर बिजन तो गौर्मेंट ने कर तुम अपने 50% क्या मान मान लो प्रॉफिट मान लो और उसके ब्यासर में क्या देदो टैक्स देदो और अगर नहीं मानते तो सक्षिन फुर्टिपॉर एक को फोलो करो लोगसों को मेंटेन करो और साल साल टैक्स ओडिट कंपल्सरी है ठीक है और वही बात लिखी कंसेक्वेंसिस इस आप सक्षिन फ और पे रिक खाते हो तो आपको पता रांन सेक्ष्चन फ़र्टिफॉर ए-चेटिफॉर एडे को अपला करें अब जितना स्राइस मैं नहीं बताती है सब करो इसके लिए मैं इंग्राब बनाया स्टेवर इस क्या इस पैना इसक्षन ऑन इसक्रते या बताएते पर त्स्ट जो आठ पसन वाले रूल को फोलो नहीं करते हैं तब आपको बुखस अपाउंट मेंटेन करना कंपल्स तरी के लिए अरे यह बास समझ आगी ती यह तो स्क्रिफ एक कबर होगे इसके बाद मैंने आपको बताया था सक्षिन 44 एड किसकी बात करता है ठीकी क्या बत करता है नोट सेंडिंग विद सक्षिन 28 से 43 इलिजिबल बिजनेस को मिलता है जिसमें आपको उताते हैं इंडिविज्वल हुएफ पार्टनर्शिप हम बट डस नोट अपलाई एलर्प और कांकरी यह ढुद टाउता है यह जो आपको मिलत आपको में से इसमें राइस, एक भी आपने मुझे बटा पांका है लोग बताया है रा इंडिविज कावर ना हो कोई एजनसी नहीं यह तो बतारते हैं को यह कबर ना हो वह क्या है वह आपके अरगी अगर देडम को है अगर आपने इनकम को आट परसन से करना कंपल सरी लेकिन क्या बोला अगर तुम ट्रांसपोर्टर हो क्या हो अगर आप ट्रांसपोर्टर हो तक कि लिए कौन सा प्रविजन है सक्षिन 44 A E अगर चाहिए बीग हो या स्मोल अगर बीग हो तो कितना हो गया 7000 पर मेंथ पार्ट अप द लेकिन लेकिन इस साथ से इसके अगर चेइंज आया अगर आपका हेवी वाइकल है और जो 12000 किलो झाधा है तो उस case में government ने कहा है 1,000 per ton 1,000 per ton या whichever you show higher आप अगर higher देन जाद तो भी कोई दिक्कर नी और अगर minimum तो 1,000 अगर आपको कोई वाई कर ले क्या है अगर आपका कोई वाई कर ले क्या लिखा है while solving the if his business assume that SSC do not have heavy goods which grows with more than 12 MP मतला 12,000 kilo से जादा है 12,000 kilo से 12,000 kilo से जादा है तो आपका heavy bike क्या है आपका heavy bike उससे कम है तो क्या है अगर heavy bike कर ले तो आपको उस case के नदर per ton per month कितना देना है हजार रुपर देना अगर आप 10 में 12 ton या 200 ton बेशते हो तो परा 10 के साथ आपको हजार रुपर देना है 100 kilo 10,000 kilo होगे 10,000 kilo होगे कुंद तलो होगे 10,000 kilo होगे समझागे आपको section 44 AD कि किसकी बात करे only apply professional case पर अपलाई होता है 50% आपको क्या माल लेनी है आपको deem income माल लेनी है क्या माल लेनी है आपको deem income माल लेनी है और ये बात मैंने बताई कि अगर आप किसी साल section 44 AD को adopt नहीं करते तो ये बात मैंने आज आपको बताई आज हमने बहुत important section आपके साथ cover करा अगर आप section के knowledge हो गई तो में भी आप जब आप RTI file करो गया competition किसी की बनाऊगे तो इसको द्यान में रखते हैं आपको बनानी होगी आपको बनानी होगी आपको